Hello Everyone, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं kajal Dhami आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल pupilteacher में। यदि आप Ctet दिसंबर 2021 की तैयारी कर रहे हैं और इस वीडियो तक आ गए तो इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे ये जो हमारी आगामी Ctet परीक्षा है जो कि दिसंबर में होने वाली है। जैसा कि हम लोगों को पता है कि ये ऑनलाइन मोड पे होने वाली है, तो ऑनलाइन एग्जाम के लिए हमारी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, हम लोगों को किस तरीके से अपनी तैयारी करनी है और साथ ही साथ परीक्षा में किस तरीके से टाइम मैनेज करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करें। और साथ ही साथ अगर आप मेरे साथ तैयारी करना चाहें तो आपको प्लेलिस्ट सेक्शन में अलग-अलग विषयों की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप वहां से अपनी तैयारी कर सकते हैं। और आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे भी जुड़ सकते हैं जिसका लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए वीडियो को शुरू करें। जैसा कि हम लोगों को पता है कि Ctet की ये जो परीक्षा है इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने की जो आखिरी तिथि है वो आज की है और ये जो हमारी परीक्षा है ये हमारी ऑनलाइन मोड पे होने वाली है और अलग-अलग शिफ्ट में होने वाली है। तो सबसे पहले तो हम लोगों को ये कन्फ्यूजन है कि हम लोगों का परीक्षा कब होगी, हम लोगों की एग्जाम कब होगी। तो देखिए, आप लोगों के जो एडमिट कार्ड होगा उसमें वहाँ पे जो डेट मेंशन होगी, जो टाइम मेंशन होगा, उसके हिसाब से आप लोगों को एक दिन यहाँ पे दिया जाएगा और उस एक दिन आपकी परीक्षा होगी। और साथ ही साथ कई लोगों का कमेंट आता है कि ये जो ऑनलाइन मोड की ये परीक्षा है इसके लिए हम लोगों को कोई एग्जामिनेशन सेंटर प्रोवाइड किए जाएंगे या फिर अपने स्मार्टफोन या पीसी में कर सकते हैं। तो देखिए, स्मार्टफोन या पीसी में ये एग्जाम नहीं होगा, आप लोगों को प्रॉपर एग्जामिनेशन सेंटर यहाँ पे प्रोवाइड किए जाएंगे, उस हिसाब से आप लोगों को वहाँ पे जाना है टाइमिंग के अनुसार और वहाँ जाके आपकी परीक्षा होगी। साथ ही साथ कई लोगों का एक और डाउट है कि ये जो परीक्षा है इसमें हमारी स्क्रीन के सामने हमारे क्वेश्चन आएंगे, पर जैसे कि जो गणित के क्वेश्चन हैं, जो मैथ्स के क्वेश्चन हैं, उनको हम कैसे हल करेंगे, या फिर जो पर्यावरण अध्ययन में जो दिशा संबंधित, डायरेक्शन संबंधित क्वेश्चन आते हैं उसके लिए हम लोगों को डायग्राम ड्रॉ करना होता है। तो देखिए, आप लोगों को वहाँ पे एक रफ शीट दी जाएगी जिसमें आप वहाँ पे उस चीज़ को ड्रॉ करके देख सकते हो। एक ब्लैंक शीट और एक पेन वहाँ पे अवेलेबल कराया जाएगा। इसके अलावा अगर हम तैयारी की बात करें, जैसा कि हम लोगों को पता है ये जो पेपर वन है, ये पेपर टू है, ये टोटल कितने मार्क्स का होता है, ये हमारा अगर हम देखें तो ये हमारी जो परीक्षा है ये 150 मार्क्स की होती है। और अगर मैं अभी पेपर वन की बात करूं तो पेपर वन में यहाँ पे कितने हमसे पार्ट पूछे जाते हैं, पांच अलग-अलग पार्ट्स पूछे जाते हैं। यानी कि ये जितने भी हमारे पार्ट हैं वो कितने कितने अंकों के आते हैं, वो 30-30 अंकों के आते हैं। जैसे कि सीडीपी हमसे 30 अंकों की पूछ ली जाएगी, जो गणित है वो 30 अंकों की पूछी जाएगी, भाषा एक भाषा दो जो आप चयन करते हैं फॉर्म फिल करते हुए वो आपसे 30-30 अंकों का पूछा जाएगा। इस तरीके से यहाँ पे 30-30 में यहाँ पे ये सेक्शन डिवाइडेड होता है। तो देखिए, ऑनलाइन एग्जाम है तो हम लोगों को तैयारी भी उसी तरीके से करनी है। तो सबसे पहला टिप्स जो आप लोगों को याद रखना है, आप लोगों को टाइम मैनेज करना सीखना है। देखिए, आप लोगों को पता है कि जब हमारे सामने पेन पेपर टेस्ट होता था, पेन पेपर टेस्ट का क्या मतलब है, जब हमारे सामने हमें क्वेश्चन पेपर बुकलेट दी जाती थी और उसको हम पढ़ के ओएमआर में फिल करते थे, वो चीज़ अलग होती है। जब हमारे सामने वहाँ पे स्क्रीन में क्वेश्चन चल रहे होते हैं तो साथ में वहाँ पे टाइमर भी चल रहा होता है, जिससे हम लोगों को घबराहट ज़्यादा होती है। तो आप लोगों को क्या करना है, ऑनलाइन मॉक टेस्ट देने हैं। तो इससे क्या होगा, आप लोग टाइम मैनेज करना यहाँ पे सीखोगे। तो देखिए, यहाँ पे आप लोगों को ऑनलाइन मॉक टेस्ट देने हैं जिससे हम टाइम मैनेज करना सीखेंगे। इसके अलावा टाइम मैनेज में एक और पॉइंट मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूँगी। टाइम मैनेज करते हुए आप ये भी ध्यान दीजिए कि कौन सा ऐसा सेक्शन है जिसको आप जल्दी यहाँ पे हल कर पा रहे हो। जैसे कि मान लिया जाए कि एक ऐसा स्टूडेंट है, एक ऐसा कैंडिडेट है जिसको सीडीपी में बहुत अच्छी कमांड है, तो सीडीपी वो सबसे पहले करे। जो सेक्शन उसे लगता है कि वो सबसे ज़्यादा और सबसे बढ़िया स्कोर कर सकता है, वो वाला सेक्शन उन्हें सबसे पहले करना चाहिए, क्योंकि आप लोगों का टारगेट तो यहाँ पे 120 या फिर 110 प्लस होगा, पर यहाँ पे मिनिमम जो आपको मार्क्स लाने हैं वो यहाँ पे 90 मार्क्स आपको लेके आने हैं। तो देखिए, सबसे पहले आपको 90 मार्क्स, मैं जनरल कैंडिडेट के लिए बोल रही हूँ, 90 मार्क्स पहले यहाँ पे सिक्योर कर लीजिए और उसके बाद आपका इसके आगे के जो स्कोर होंगे वो तो और भी ज़्यादा बढ़िया होंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको टाइम मैनेज करना सीखना है और टाइम मैनेज करने के लिए जब तक आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट नहीं देंगे तब तक आपको फ़ायदा नहीं होगा। अब आप सोचेंगे कि ऑनलाइन मॉक टेस्ट हम कौन सी साइट पे जाके दें, तो अगर आप गूगल क्रोम में ये सीडीपी के क्वेश्चन वगैरह सर्च करो तो वहाँ पर भी टाइमर के साथ आपको वो क्वेश्चंस मिल जाएंगे। इसके अलावा ज़रूरी नहीं है कि आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट दें। आप लोग जो आजकल एजुकेशन ले रहे हो, जो आप शिक्षा ले रहे हो, वो सारा ऑनलाइन मोड पे तो ले रहे हो, यानी कि क्वेश्चन पढ़ रहे हो और उसे सॉल्व कर रहे हो। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो, कोई भी आप 30 क्वेश्चन का सेट देख सकते हो और वहाँ पे आप साथ में टाइमर लगा सकते हो। आप देख सकते हो कि कोई एक पर्टिकुलर सेक्शन करने में, जैसे कि सीडीपी, गणित या फिर पर्यावरण अध्ययन करने में आपको कितना समय लग रहा है, जिसमें आपको सबसे कम समय लगे, यानी कि सबसे कम समय के साथ साथ सबसे कम गलती भी होनी चाहिए। जैसा कि हमें पता है कि यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग तो नहीं है, पर हम लोगों को ज़्यादातर क्वेश्चन सही करने हैं, ना कि गलत करके आने हैं। तो सबसे पहले आपको टाइम मैनेज करना है। इसके बाद अगर मैं बात करूं तो आपको अपनी रीडिंग हैबिट बढ़ानी है। रीडिंग हैबिट क्यों बढ़ानी है? देखिए, जैसा कि मैंने कहा, जब हम लोग किसी कॉपी या फिर किसी बुक में से हम किसी चीज़ को रीड करते हैं तो वो बात अलग होती है, पर जब आप स्क्रीन में पढ़ते हैं तो वो चीज़ अलग हो जाती है। इसके अलावा अगर आपने एग्जाम्पलर पेपर देखा होगा जो CTET की ऑफिशियल वेबसाइट पे दिया हुआ है, उसमें भी हम लोगों को जो क्वेश्चन है वो काफ़ी लेंदी दे रखे हैं। इसके अलावा जो हम लोगों को पैसेज वगैरह सॉल्व करने हैं, पैसेज वगैरह सॉल्व करने के लिए पहले आपको क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे थोड़ा सा डिसएडवांटेज हो जाएगा, स्क्रीन में एक बड़ा सा आपको पैसेज को पढ़ना पड़ेगा और उसके बाद आपको यहाँ पे उसे हल करना पड़ेगा। तो इस हिसाब से हम कह सकते हैं कि रीडिंग हैबिट आपकी अच्छी होगी तो आप लोगों को यहाँ पे मदद मिलेगी। तो देखिए यहाँ पे आपको अपनी तैयारी तो उसी लेवल से करनी है जिस लेवल से आप पहले से तैयारी करते थे, कि आप लोगों ने सीडीपी का यहाँ पे सिलेबस उठा लिया, सीडीपी के जो इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं उसके और प्रॉपर नोट्स बना लिए। और हाँ, जो तीसरा पॉइंट अगर मैं आपके साथ डिस्कस करूं तो ये यहाँ पे नोट्स का है। देखिए आप इधर उधर से आप बहुत सारे कंटेंट इकट्ठा कर लेते हैं और लास्ट में आप लोगों को पढ़ने में दिक्कत होती है। आप लोग क्या करिए, आप लोग टॉपिक वाइज यहाँ पे नोट्स बनाइए। ज़्यादा टॉपिक नहीं है, अगर आप ध्यान से गौर करें जो इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जिससे बार बार क्वेश्चन आए एटलीस्ट उसके तो आप नोट्स बना ही लीजिए। इसके अलावा अगर मैं पेपर टू की बात करूं तो जैसे कि सामाजिक अध्ययन हो गया या फिर विज्ञान हो गया, वो एनसीईआरटी के आप क्या कर सकते हो, रीडिंग यहाँ पे कर सकते हो। देखिए रीडिंग करने से एक तो ये होगा कि एनसीईआरटी में आपके एक भी पॉइंट वहाँ पे छूटेंगे नहीं, प्लस रीडिंग करने से आपको पैसेज में भी मदद मिलेगी, क्योंकि आपकी जब रीडिंग हैबिट अच्छी होगी तो आपको क्वेश्चन पढ़ने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इसके अलावा कुछ और कैंडिडेट हैं जिन्होंने ये सवाल पूछा था कि क्या हमें एक सेक्शन करने के बाद हमें फाइनल सबमिट में क्लिक करना होता है, या फिर अगर हमें पहला वाला सेक्शन नहीं करना और हमें सीधा दूसरा वाला सेक्शन करना है तो हम क्या करें। तो आप सीधा दूसरे वाले सेक्शन से भी शुरू कर सकते हैं और फाइनल सबमिट जो है आप एग्जामिनेशन के अंत में करेंगे, यानी कि जब आपके ढाई घंटे पूरे हो जाएंगे उसके बाद ही आप वहाँ पे फाइनल सबमिट करेंगे, उससे पहले आपको फाइनल सबमिट नहीं करना। देखिए सबसे पहले आपको टाइम मैनेज करना सीखना है, जिसके लिए आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट दें। ऑनलाइन मॉक टेस्ट क्या, जो भी आप क्वेश्चन कर रहे हैं उसको आप जल्दी से जल्दी हल करने की कोशिश करें और सटीक तरीके से, सही भी होने चाहिए। साथ ही साथ आप ये भी देखें कि आपको कौन से सेक्शन में सबसे कम समय लग रहा है, कौन से सेक्शन में ज़्यादा समय लग रहा है, कौन सा एरिया जो है आपके लिए डिफिकल्ट है, आप इस हिसाब से खुद ही उसे चयन करें। इसके अलावा रीडिंग हैबिट तो आपको बनानी है, टॉपिक वाइज आप खुद के नोट्स बनाइए। देखिए कोई भी परीक्षा हो, चाहे वो इजी हो चाहे वो हार्ड हो, वो तब तक आप लोगों की क्लियर नहीं हो सकती। ये कड़वा सच है पर यह सच माना जाता है, जब तक आप अपने खुद के नोट्स ना बनाएं। तो देखिए आप खुद के नोट्स बनाइए, इसके लिए आप दूसरे के नोट्स की हेल्प ले सकते हैं, ऐसा कुछ वो ज़रूरी नहीं है कि आप खुद ही पढ़ के बना रहे हैं। आप अलग-अलग रिसोर्सेज से अलग-अलग हेल्प ले सकते हैं, पर आप खुद के नोट्स बनाएं। साथ ही साथ आप क्या करिए, लगभग आप तीन से चार साल पहले के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन तो कम से कम यहाँ पे सॉल्व करके जाइएगा, क्योंकि अगर आप लोगों ने गौर किया होगा वो जो एग्जाम्पलर पेपर हमारे सामने बना है उसमें कोई नए क्वेश्चन नहीं दिए हुए। अगर आप पेपर वन और पेपर टू के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन खोल के देखें तो उसमें से जो कुछ स्पेसिफिक क्वेश्चन थे, कुछ सटीक प्रश्न थे, उनको वहाँ पे उठा के हमारा एग्जाम्पलर पेपर यहाँ पे बनाया गया है। इसके अलावा जिनको अभी तक भी नहीं पता है कि एग्जाम्पलर पेपर क्या है, तो मैं बता दूँ Ctet की ऑफिशियल वेबसाइट पे एक हमें पीडीएफ दे रखी है जिसमें हमें बताया गया है कि Ctet दिसंबर 2021 जो है ये ऑनलाइन मोड पे होने वाला है। तो हमारे क्वेश्चन के लेवल किस तरीके से होंगे, उसमें हमें पेपर वन के कुछ प्रश्न, पेपर टू के कुछ प्रश्न, वो भी कहाँ से दे रखे हैं, वो भी हमें प्रीवियस ईयर से ही दे रखे हैं। आप गौर करिएगा, एक भी क्वेश्चन वहाँ पे बाहर से नहीं दे रखा, सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं वो प्रीवियस ईयर से दे रखे हैं। और प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन दे रखे हैं वो ज़्यादा पुराने भी नहीं दे रखे हैं कि सीधा 2011 से शुरू कर दिए हैं, वो तीन से चार साल पहले। अगर आप चाहें तो आपके पास टाइम है तो आप फाइव ईयर्स पहले के भी आप कर सकते हैं, मतलब पांच पेपर आप पेपर वन के और पांच जो क्वेश्चन पेपर हैं पेपर टू के, आप इस तरीके से अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो देखिए आपको ये सब चीज़ें तो फोकस करनी है, साथ ही साथ अगर अभी तक आप लोगों ने वो जो एग्जाम्पलर पेपर है वो डाउनलोड नहीं किया तो Ctet के ऑफिशियल वेबसाइट से वो डाउनलोड कीजिए, क्योंकि आप लोगों को क्वेश्चन का लेवल अच्छे से पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखिए इन बातों का अगर आप ध्यान रखोगे तो मैं ये नहीं कह रही कि आप सीधा 150 में से 150 अंक ले आओगे। सबसे पहले तो मिनिमम टारगेट हमारा होना चाहिए 90, इतना तो हम लोगों को लाना है, क्योंकि Ctet जो है क्वालिफाइंग पेपर है और इसकी जो वैधता है वो आप लाइफ टाइम कर दी है। आप लोगों का टारगेट यहाँ पे जैसे 110 प्लस होगा, 120 प्लस होगा, तो अगर आप इन बातों को यहाँ पे ध्यान रखते हैं तो आप लोग इस टारगेट को अचीव करने में आपको कोई नहीं रोक सकता। और जैसा कि मैंने कहा कि मैं Ctet की जब से नोटिफिकेशन आई है तब से मैं आप लोगों की तैयारी करा रही हूँ और जब तक Ctet की परीक्षा नहीं हो जाती तब तक मैं आप लोगों के साथ जुड़े रहूँगी। इसलिए आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए और आपको अलग-अलग विषयों की अलग-अलग प्लेलिस्ट मिलेगी और मैं आशा करती हूँ आप लोगों को वो प्लेलिस्ट हेल्प भी करेगी। साथ ही साथ आप मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पे जुड़िए, जहाँ पे हम पर्सनली वहाँ पे इंटरेक्ट करते हैं, जहाँ पे आप लोगों के डाउट, आप लोग आपस में भी वहाँ पे कॉन्वर्सेशन कर सकते हो। आज की इस वीडियो में इतना ही। I hope ये जो टिप्स मैंने आप लोगों को दिए, ये जो Ctet के ऑनलाइन एग्जाम के लिए आप लोगों को हेल्पफुल लगे हों। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.